80 से 90 का वो दौर याद कीजिए जब बिहार में सरकार से ज्यादा बाहुबलियों की पावर चलती थी। सरकार में न होते हुए भी बाहुबली ये तय करते थे कि सरकार में कौन आएगा और कौन से लोकसभा सीट से जीतकर कौन संसद तक पहुंचेगा। एक वो दौर था और एक आज का दौर है। आज 2024 में है। उस काले दौर को गुजरे हुए दो दशक से ज्यादा का समय हो चुका है। उसके बावजूद बिहार में बाहुबलियों की दबदबा जो है वो कम नहीं हुई है। वो बाहुबली जो सत्ता में न होते हुए भी ये तय करते थे कि संसद कौन जाएगा और बिहार में सरकार किसकी रहेगी, अब डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से वो राजनीति में आ चुके हैं। अब डायरेक्ट रूप से या तो वो चुनाव लड़के संसद का सफर तय कर रहे हैं या फिर इनडायरेक्ट रूप से अपनी पत्नी को चुनाव लड़ा रहे हैं और चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। बिहार में बहुत सारे बाहुबली हुए हैं अलग-अलग समय में और अलग-अलग खौफ अलग-अलग क्षेत्रों में फैला करके रखे हैं। लेकिन हम आज बात करेंगे बिहार के कुछ उन बाहुबलियों की जो अभी सत्ता में काबिज हैं या फिर सत्ता की लड़ाई लड़ रहे हैं या फिर संसद का सफर तय करने के लिए चुनावी मैदान में कूद चुके हैं। हम बात करेंगे एक एक बाहुबली की जो आज के समय में राजनीति में डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से इन्वॉल्व है और ये तय कर रहा है या फिर प्रयास कर रहा है कि वो संसद पहुंच जाए। तो आइए, सबसे पहला नाम जो है Munna Shukla का। Munna Shukla वैशाली से राजद के कैंडिडेट हैं और ये Munna Shukla वही Munna Shukla हैं जो छोटन शुक्ला के भाई थे। वही छोटन शुक्ला जिनकी अंतिम यात्रा में गोपालगंज के डीएम जी कृष्णैया की हत्या हो जाती है और जिसके मामले में Aanand Mohan को सजा दिया गया था। वही Munna Shukla आरजेडी के साथ खड़े हैं। Aanand Mohan की अगर हम बात करें तो हमने आपको बताया कि गोपालगंज के डीएम जी कृष्णैया के हत्या के मामले में Aanand Mohan को दोषी करार देते हुए सजा दिया गया था और अब जो है Aanand Mohan जेल से बाहर आ चुके हैं और उनकी पत्नी शिवहर से जनता दल यूनाइटेड के टिकट पर चुनाव लड़ रही है। तो Munna Shukla राजद के खेमे में है और वहीं Aanand Mohan जो है जनता दल यूनाइटेड के खेमे में है। उसके बाद बात करें Ashok Mahto की, तो Ashok Mahto की पत्नी अनीता देवी जो है राजद के टिकट पर चुनाव लड़ रही है मुंगेर से। Ashok Mahto जो है वो भी बहुत बड़े बाहुबली रहे हैं अपने समय के। उसके बाद Ashok Mahto की पत्नी जिस व्यक्ति से सामना कर रही है उस व्यक्ति का नाम है लल्लन सिंह। लल्लन सिंह का भी एक दौर रहा है जब उनको बाहुबली के रूप में लोग जाना करते थे और वो इस बार मुंगेर लोकसभा सीट से जनता दल यूनाइटेड के प्रत्याशी हैं, एनडीए के प्रत्याशी हैं। एक दौर था जब लल्लन सिंह जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष हुआ करते थे और अब जो है जनता दल यूनाइटेड के बैनर तले मुंगेर लोकसभा सीट से फाइट कर रहे हैं।
उसके बाद Pappu Yadav, वो Pappu Yadav जिसका, जिसके बारे में ये कहा जाता है कि Aanand Mohan से इनकी बिल्कुल नहीं बनती थी और लगातार दोनों में गैंग वॉर जैसे चीजें हुआ करती थी, दोनों एक दूसरे के घोर विरोधी हुआ करते थे, वो Pappu Yadav इस बार कांग्रेस में अपनी पार्टी का विलय किए थे, ये सोच करके कि पूर्णिया से कांग्रेस उनको उम्मीदवार बनाएगी, लेकिन हुआ कुछ ऐसा कि पूर्णिया सीट जो है राजद के खाते में चली गई और Pappu Yadav निर्दलीय चुनावी मैदान में कूदे। Pappu Yadav भी एक समय में बाहुबली रहे हैं और Pappu Yadav का सामना जिस राजद के कैंडिडेट से हुआ वो भी एक बाहुबली की पत्नी है, अवधेश मंडल। एक दौर था जब अवधेश मंडल उस क्षेत्र में अपना बाहुबली बनकर के उस क्षेत्र में दबदबा कायम किए हुए थे और उनका सामना Pappu Yadav से उनकी पत्नी का सामना इस बार चुनाव में हुआ, जिनका नाम बीमा मंडल है और बीमा मंडल राजद की कैंडिडेट थी। उसके बाद सुरेंद्र यादव जहानाबाद से ये राजद के प्रत्याशी हैं और ये भी एक दौर था जब बाहुबली रहते थे, एक दौर था जब लोगों में इनका दबदबा कायम था, इनका खौफ हुआ करता था। उसके बाद शहाबुद्दीन, वो बाहुबली या फिर वो व्यक्ति जो चार बार से ज्यादा सांसद बन के सिवान लोकसभा सीट से जीत करके आया था, इस बार राजद ने शहाबुद्दीन की पत्नी को टिकट नहीं दिया। अब भले ही शहाबुद्दीन जीवित नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी उनका दबदबा उनके क्षेत्र में कितना कायम है, ये अगर आपको समझना है तो आप सिवान जाइए और हिना साहब का रैली देखिए, हिना साहब के लिए लोगों का समर्थन देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि शहाबुद्दीन कितना दमखम वाले बाहुबली हुआ करते थे। बाकी इन बाहुबलियों को लेकर के आप क्या सोचते हैं, इन राजनीतिक पार्टियों को लेकर के आप क्या सोचते हैं जो इन बाहुबलियों को संरक्षण देते हैं? अपना प्रतिक्रिया हम तक जरूर भेजिएगा और अपना पक्ष जरूर रखिएगा। बाकी देखते रहिएगा Janta Junction. मेरा नाम वेद प्रकाश है, कैमरे के पीछे है विशाल। बहुत बहुत धन्यवाद।